भाजपा ने जबरदस्त कामयाबी हासिल की है और सरगुजा संभाग के प्रभारी Sanjay Srivastava ने इसका श्रेय कार्यकर्ताओं को दे दिया है। उन्होंने कहा है कि टीएस सिंहदेव को सीएम नहीं बनाए जाने का खामियाजा कांग्रेस को भुगतना पड़ा है। Sanjay Srivastava ने amarjeet bhagat के बयान पर तंज कसते हुए कहा है कि उन्होंने अगर मूछों पर दाव लगाया था तो मूंछ मुंडवा लेनी चाहिए।
को चौवन सीटों के साथ प्रचंड बहुमत मिला है और चौवन सीटों में जो सबसे महत्वपूर्ण चौदह सीटें हैं वह है सरगुजा संभाग की। इन चौदह सीटों को भाजपा की झोली में डालने की जो भूमिका निभाए है वह है सरगुजा संभाग के भाजपा के नेता Sanjay Srivastava. Sanjay Srivastava जी अभी हमारे साथ हैं, सीधा उनसे बात करते हैं। कहीं ना कहीं जो है सरगुजा में भाजपा शून्य की स्थिति में थी। एक हिसाब से यह माना जाए कि बंजर जमीन में खेती करने का जिम्मा आपको दिया गया था और खेती भी अच्छे से हुई, समृद्धि भी आ गई है। क्या कारण मानते हैं कि पूरा कांग्रेस का वहां सुपड़ा साफ हो गया और भाजपा की झोली में उल्टे चौदह सीट आ गई?
देखिए, निश्चित रूप से एक बड़ा अचीवमेंट और एक बड़ा काम सरगुजा की जनता ने, सरगुजा के कार्यकर्ताओं ने हम सबको दिया है कि 14 की 14 सीटें उस संभाग की जीतना वास्तव में एक बड़ा काम भाजपा के लिए रहा। और मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूं सरगुजा की जनता को और बीजेपी के कार्यकर्ताओं के, उनके अथक मेहनत से, अथक परिश्रम से हमने इस काम को किया जो काम कांग्रेस ने 2018 में किया था। देखिए, इसके मूल कारण ये है कि एक तो हमारे जो बूथ सशक्तिकरण, लगभग डेढ़ दो वर्षों से हमारा जो केंद्रीय नेतृत्व, प्रदेश नेतृत्व के माध्यम से हम लगातार बूथों को सशक्त कर रहे थे। लगातार डेढ़ दो वर्षों से प्रभारी होने के बाद लगातार दौरे, ऊपर से जो निर्देश के लगातार वहां हम सबको रहना है, एक एक हफ्ते बूथ तक जाना, गांवों तक जाकर हमने बूथों को सशक्तिकरण किया, कार्यकर्ताओं को खड़ा किया। और सबसे बड़ी बात थी कि जो मनोबल हमारा टूटा हुआ था कार्यकर्ताओं को 2018 में जब हम एक भी सीट नहीं जीते थे, उस मनोबल को खड़ा करने का काम हमारे नेताओं के माध्यम से हम लोगों ने मिलकर किया और उसका परिणाम यह रहा कि अब हम 14 की 14 सीटें जीते हैं।
सरगुजा संभाग के प्रभारी और भाजपा नेता Sanjay Srivastava, जिनका साफ कहना है कि जो मोदी की गारंटी थी और भाजपा ने घोषणा पत्र में जिन बिंदुओं को शामिल किया था उसके कारण ही सरगुजा में एक बड़ी जीत मिली है। साथ ही साथ वहां के कार्यकर्ताओं के दिन रात अथक मेहनत का भी परिणाम है, जिसके कारण आज भाजपा की सरकार बनने जा रही है और इसमें सरगुजा अहम रोल में है। कैमरामैन अरुण साहू के साथ मनोज नायक, I N H twenty four into seven, Raipur.